हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप। मैं रवि कुमार एक फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं college me demo kaise de और किस तरीके से सारी चीज़ों को मैनेज करें जिससे कि डेमो के थ्रू सिलेक्शन हो सके। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और दोस्तों जो लोग चैनल के साथ अभी जुड़े हुए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें जिससे कि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएं सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि आप डेमो देने के लिए जाते हैं तो दोस्तों डेमो जब आप देने के लिए जाते हैं तो सबसे पहली बात क्या आती है, तो दोस्तों आपको भी पता है कि योर कॉन्फिडेंस। दोस्तों जब तक आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस नहीं होगा कि मैं बच्चों को पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ और मैं सही अच्छा पढ़ाऊँगा, तो फिर अगर आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस नहीं होगा तो फिर कहीं ना कहीं आप क्या है हेजिटेट होके कम्युनिकेशन करोगे, ऑब्वियस सी बात है ये। तो इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी जब आप डेमो देने के लिए जाएं और कॉलेज के डेमो पे जा रहे हैं तो आपको भी पता है कि आप बड़े बच्चों को पढ़ाने के लिए जा रहे हो। तो जब आप बड़े बच्चों को पढ़ाने के लिए जा रहे हो तो उस समय आपको अपना कॉन्फिडेंस बना के रखना है और कॉन्फिडेंस को लूज़ नहीं करना और ये अपने दिमाग में बिल्कुल नहीं लेके आना है कि यू आर अ फ्रेशर। तो अपने दिमाग से जो फ्रेशर होने का डर है उसको बिल्कुल भी हावी नहीं होने देना है। तो सबसे पहले बात आती है डेमो की। तो डेमो में सबसे पहले ध्यान रखेंगे कॉन्फिडेंस पूरा रखना है कि हाँ जो भी मुझे आता है वो मैं सक्सेसफुली सही तरीके से सारी चीज़ों को बताऊंगा। तो दोस्तों जब आप डेमो देने के लिए जाएंगे तो आपके सामने उस कॉलेज की जो अथॉरिटी होगी वो आएगी सबसे पहले। तो जब आपका interview लिया जाएगा तो आप सबसे पहले कॉलेज की अथॉरिटी के सामने जाएंगे। अब दोस्तों जब आप कॉलेज अथॉरिटी के सामने जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि सबसे पहले वो आपको जज करेंगे, उसके बाद आपका demo class के अंदर होगा। और दोस्तों यदि उस समय जब आप कॉलेज अथॉरिटी के सामने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए तो फिर आपको कॉलेज में बच्चों को डेमो देने का मौका ही नहीं मिलेगा। तो इसलिए सबसे पहले हैंडल करना है कॉलेज अथॉरिटी को, जब वो interview ले रहे हैं तो उनके साथ कैसे रिएक्ट करना है और क्या चीज़ें करना है। दोस्तों सबसे पहले आप खुद सोचकर देखिए, आप college me demo देने जा रहे हैं तो जब आपका इंटरेक्शन होगा कॉलेज अथॉरिटी के साथ तो ऑब्वियस सी बात है कि सबसे पहले आप क्या है एक वेल मैनर्ड पर्सन लगना चाहिए। तो इसके लिए क्या है आप खुद सोच के देखिए, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो आपका ड्रेस सेंस है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए, मतलब जो आपका लुक है, जो आपका ड्रेसअप है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। अच्छे से मतलब ये नहीं है कि आप जीन्स पहन के चले गए, टी शर्ट पहन के चले गए और ऐसे चले गए, तो ये नहीं करना है आपको। यदि आप एक जेंट्स हो, आप एक मेल हो, तो आपको क्या करना है, एक फॉर्मल शर्ट और एक फॉर्मल पैंट और जो शूज होते हैं ब्लैक कलर के उनको पहन के जाना है।
और अगर आप एक लेडीज़ हो तो आप साड़ी पहन के जा जा सकते हो या फिर आप सलवार सूट भी पहन के जा सकते हो। तो सबसे पहले जो आपकी जो अपीयरेंस है उसको अच्छा आपको बनाना है। तो सबसे पहले आपको अपने ड्रेस को ध्यान रखना है। अब दोस्तों जब आप पहुंचेंगे रूम में, जब आप अथॉरिटी से मिलेंगे रूम में, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप नॉक करके जाएंगे तो वो आपको आने का परमिशन देंगे। तो उस समय आपको गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग, जो भी उस समय समय उसके अकॉर्डिंग आपको विश करना है। अब दोस्तों इसके बाद बात आती है कि अब ऑब्वियस सी बात है कि कॉलेज अथॉरिटी से आपका इंटरेक्शन है, तो उस समय क्या इंपॉर्टेंट बात आती है, खुद सोच के देखिए। कॉलेज अथॉरिटी कैसे आपको जज करेगा, जो आप उनके साथ कम्युनिकेट करोगे। तो इसका मतलब है जो आपकी जो टोन है, जो आप बोल रहे हो, वो वहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। तो जो आपकी जो टोन है उसको काफ़ी पोलाइट रखना है और सारी चीज़ों को सही तरीके से मैनेज करना है। और इन केस अगर वो आपसे कोई एक ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं जिसका आंसर आपको नहीं आता है, तो आपके फेस पर नर्वसनेस नहीं दिखनी चाहिए, नहीं तो आप बैठ जाओ ऐसे क्या करें। तो बिल्कुल भी नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको नहीं आता तो सिंपली कह दो कि सर मैंने पहले पढ़ा था बट अभी मुझे प्रेजेंट में ध्यान नहीं है। और दोस्तों कुछ लोगों को एक क्वेश्चन और होता है कि क्या interview के समय टोटल English बोलना है? तो ऐसा कोई भी कंपलसरी रूल नहीं होता है कि आपको टोटल English बोलना है। आप जितना हो सके उतना पहले English में कोशिश करो, उसके बाद अगर आपसे कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है तो उसको थोड़ा आप हिंदी में बोल दोगे तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो दोस्तों जब आप ऐसा करेंगे तो फिर जब आप सही तरीके से ड्रेसअप में जाएंगे, कम्युनिकेट सही तरीके से करेंगे, तो आपके 99% चांसेस हैं कि आपको बच्चों को पढ़ाने का एक मौका मिलेगा, आप बच्चों को डेमो के लिए आगे जाओगे। अदरवाइज़ आपको कॉलेज अथॉरिटी उसी समय मना कर देगी कि हम दूसरे टीचर को बुलाएंगे। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि कॉलेज अथॉरिटी से सबसे पहले इंटरेक्शन होना है, तो उनके साथ इतना अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को मैनेज करना है कि आपको बच्चों को डेमो देने का मौका मिले। और दोस्तों जब बच्चे फाइनल कर देते हैं, जब बच्चों से पूछा जाता है, जब वो फाइनल कर देते हैं तो फिर वो फैकल्टी वहाँ पे ज्वाइन हो जाती है। अब दोस्तों जब आप कॉलेज अथॉरिटी के बाद बच्चों को डेमो देने जाएं, उस समय क्या ध्यान रखना है। दोस्तों ऑब्वियस सी बात है कि आप जा रहे हो college me demo देने, तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चे बड़े बड़े होंगे, कोई छोटे बच्चे तो है नहीं क्लास सिक्स सेवेंथ के जिनको आपने कुछ बता दिया तो हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चे बड़े बड़े हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आती है कि जब भी आप डेमो के लिए जाएं तो क्या करना है सबसे पहले ये समझिए। तो ऑब्वियस सी बात है कि आप बड़े बच्चों को डेमो दे रहे हो। तो दोस्तों जब आप क्लास में एंटर करें तो कुछ भी आप कह सकते हो, गुड मॉर्निंग क्लास या गुड आफ्टरनून क्लास, जो भी आपका मन है वो आप कह सकते हैं, ठीक है। तो जो टाइमिंग है उस समय उसके अकॉर्डिंग आपको करना है, ये नहीं कि जो मन था वो कह दिया, मतलब जो समय टाइमिंग हो रही है उसके अकॉर्डिंग आप करें। फिर उसके बाद जब आप बोर्ड पर पढ़ाएंगे या फिर आप जो है बोल बोल कर पढ़ाएंगे, यही दो रास्ते हैं, या तो आप बोर्ड पे समझाओगे कोई चीज़ या आप बोल बोल के समझाओगे। तो दोस्तों इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात जो ध्यान रखनी है आपको वो समझिए। दोस्तों आपको सोच के देखिए, यदि हम सारी चीज़ों को बोल बोल के बताएंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि वो सारी चीज़ों को, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो सिर्फ बोलने से समझ में नहीं आती हैं, उनको लिख के भी दिखाना पड़ता है। अब डिपेंड करता है कि आप किस सब्जेक्ट के लिए गए हो। अगर आप कोई एक ऐसे सब्जेक्ट के लिए गए हो जहां बोलने की इंपॉर्टेंस ज़्यादा है तो आप सारी चीज़ों को बोल बोल कर समझाइए। आप यदि किसी एक ऐसे सब्जेक्ट के लिए गए हो जहां आपको राइट करके दिखाने की इंपॉर्टेंस ज़्यादा है तो आप उसको राइट करके दिखाइए। यदि आप किसी एक ऐसे सब्जेक्ट के लिए गए हो जहां पे राइट भी करना है और बोल के भी समझाना है तो आप ऐसे समझाइए। दोस्तों जो सबसे बेस्ट तरीका होता है इन सब चीज़ों में वो होता है थोड़ी चीज़ों को आप राइट करें, फिर उसको थोड़ा एक्सप्लेन करें, फिर थोड़ा आप राइट करें, फिर थोड़ा एक्सप्लेन करें। और दोस्तों सभी बच्चों के तरफ आई कांटेक्ट करके रखना है पूरी क्लास की तरफ, ये नहीं किसी किसी बच्चे को आप पर्टिकुलरली देख रहे हो। और दोस्तों एक बात ये ध्यान रखना है, जब आप डेमो देने के लिए जाते हो तो अगर उस समय कभी-कभी आपके साथ सिचुएशन एक ये आ सकती है कि उन्हीं में से जो बच्चों को आप डेमो दे रहे हो उन्हीं में से कोई एक बच्चा खड़ा हो जाएगा और अपनी तरफ से क्वेश्चन रेज करेगा। अब उस समय वो बच्चा क्वेश्चन रेज करेगा। अब ये ऐसी सिचुएशन कई बार आती है, तो उस समय आपको कैसे हैंडल करना है, क्योंकि उस समय ज़रूरी नहीं कि उस जो वो क्वेश्चन पूछ रहा है बच्चा वो आपको आता हो, तो कैसे आप मैनेज करेंगे, ये सबसे बड़ी बात है। तो दोस्तों कोई चिंता की बात नहीं है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखो, अगर वो क्वेश्चन पूछता है तो बिल्कुल भी पहले आपको नहीं घबराना है। अगर आप खुद घबरा गए तो बच्चों जो पढ़ रहे होंगे उनके दिमाग में सेंस आएगा इनको आ नहीं रहा है, तो फिर वो जब कोई पूछने आएगा फैकल्टी कॉलेज की कि कैसा पढ़ाया सर ने तो या मैम ने, तो फिर वो कह देंगे अच्छा नहीं पढ़ाया, तो फिर आपका रिजेक्शन हो जाएगा। तो इसलिए पहले तो आपको घबराना नहीं है। और अगर उस टॉपिक से संबंधित प्रश्न है तो आप थोड़ा उसको एलेबरेट कर दो। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो कह दो बेटा ये जो टॉपिक आप पूछ रहे हो ये नेक्स्ट चैप्टर में आने वाला है, तो जब हम नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे तब हम आपको बताएंगे। बस इतना कहने मात्र से आपका काम चल जाएगा और आपकी जो इमेज है वो पॉजिटिव रहेगी, नेगेटिव में नहीं जाएगी। और अगर आपने उसको बताने की कोशिश किया और आप उसको, आपको उसके पास नॉलेज नहीं है उस, उस टॉपिक की, तो फिर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ जाएगी। तो इसलिए उस जगह सबसे बेस्ट होता है कि कह दो भाई नेक्स्ट टॉपिक में आएगा और आगे आप अपना निकल जाओ, क्योंकि आपको भाई सिलेक्शन लेना है। और ये आपको ही पता है कि ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चा क्वेश्चन पूछने वाला है वो आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ आता हो, ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं है। क्योंकि क्योंकि जो भी फैकल्टी आएगा ऐसा कोई हंड्रेड परसेंट रूल नहीं होता है कि मतलब जो बच्चा पूछेगा वो हंड्रेड परसेंट बता ही देगा। तो बस ये है कि मान लो अब उस बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था आपको, अब जब आप क्लास लेते रहेंगे तो कभी दिन फिर पूछेगा वो बच्चा, तब तक आपके पास टाइम है, उस क्वेश्चन का आंसर सर्च करो। और इंटरनेट का ज़माना है आज की डेट में, सर्च करो क्वेश्चन का आंसर और जब नेक्स्ट टाइम वो फिर से पूछेगा उसी क्वेश्चन को, बता दो क्या दिक्कत है। तो ये मतलब सारा जो यहाँ पे जो डेमो का खेल होता है ना, वो होता है आपके कॉन्फिडेंस का। अगर आपका कॉन्फिडेंस डाउन हुआ, चाहे वो क्लास के अंदर हो चाहे वो कॉलेज अथॉरिटी के सामने हो, जहाँ डाउन हुआ वहीं पे रिजेक्शन हो जाएगा। तो इसलिए बिल्कुल ये समझ के जाओ जैसे आप अपने घर में जा रहे हो, जैसे घर में सही तरीके से रहते हो, अच्छे से बात करते हो, बस वैसे ही करो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है और आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। और दोस्तों यदि कुछ पूछना चाहते हो तो comment बॉक्स है, comment बॉक्स में comment करके अपनी प्रॉब्लम को डाल दो, हम उसका आपको बहुत ही रिप्लाई कर देंगे। और दोस्तों एक हमारा फेसबुक पेज है Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos, दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और साथ ही साथ आप फेसबुक पे सर्च कर सकते हैं Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos। दोस्तों उस पेज को आप जरूर लाइक करें क्योंकि वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक और काफ़ी जो वैकेंसीज आती रहती हैं सारे अपडेट्स आपको देते रहते हैं। और दोस्तों जो लोग नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं, जिससे कि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएं सबसे पहले वीडियो को मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।